Hello and welcome dear students, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे और आपकी पढ़ाई बहुत अच्छी चल रही होगी। The E Nub के ऑफिशियल प्लेटफॉर्म पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज का जो सेशन होने वाला है वो हमारा बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन होने वाला है। आज के सेशन में मतलब इतना इंपॉर्टेंट सेशन पढ़ने वाले हैं हम कि अगर आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस उठाएंगे, जिस प्रीवियस ईयर के ऐसे एग्जाम जिसमें जी जी के जी एस आता हो, तो उसमें आप देखेंगे कि इस सेशन से मतलब भर के क्वेश्चन पूछे गए हैं, इतने क्वेश्चन पूछे गए हैं कि आप खुद देख सकते हैं कि कितने सारे। अगर मैं पिछले रिसेंट पास्ट दो तीन सालों की बात कर लूँ, चार पाँच सालों की बात कर लूँ, तो दोस्तों Gandhian_movement पे इतने क्वेश्चंस पूछे गए हैं, इतने क्वेश्चंस पूछे गए हैं कि कम से कम अगर मैं जोड़ूँ तो पचास साठ क्वेश्चंस हो जाएंगे दोस्तों। और मैं ऐसा बिल्कुल श्योर हूँ कि आने वाले जो अपकमिंग एग्जाम है उसमें भी इस टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चंस आते ही आते हैं। ठीक है, तो बिल्कुल आप मेरे साथ जुड़े रहिए शुरू से लेके अंत तक। ज़्यादा देर की वीडियो नहीं हो, छोटी वीडियो होने वाली है, तो बिल्कुल आप मेरे साथ जुड़े रहिए और सीखिए और एक नोटबुक ले लीजिए और नोटबुक पे आप नोट कीजिए, ठीक है, ताकि आपको फ्यूचर में भी याद रहे। चलिए दोस्तों, मैं हूं uttam mishra, जैसे कि आप लोगों को पता ही है दोस्तों। दोस्तों फर्स्ट मूवमेंट जो हुआ था वो 1917 में हुआ था। कब हुआ था दोस्तों? 1917 में हुआ था। That is the Champaran movement. कौन सा हुआ था दोस्तों? चंपारण मूवमेंट हुआ था। जो कि चंपारण क्या है दोस्तों? चंपारण एक डिस्ट्रिक्ट है जो कि बिहार में है और वो आज भी एग्जिस्ट करता है। और ये इंडिया, इंडिपेंडेंस ऑफ इंडिया का, कोई भी इंडिपेंडेंस ऑफ इंडिया का ये फर्स्ट मूवमेंट था। हुआ ये था दोस्तों कि जब 1915 में, 1915 में जब गांधी जी वापस आए थे, कहाँ से? साउथ अफ्रीका से वापस आए थे, तो साउथ अफ्रीका में उनको काफ़ी अच्छी खासी सक्सेस मिल चुकी थी, ठीक है। और इंडिया में आने के बाद वो एक डेढ़ सालों में वो काफ़ी पॉपुलर हुए, इतने पॉपुलर हुए कि हर स्टेट में, जहाँ स्टेट में जाते वहाँ पे ता, ता, लाखों की भीड़ जुड़ जाती, ठीक है दोस्तों। तो इसी तरीके से अब बिहार में क्या चल रहा था, बिहार में इंडिगो की खेती पे बहुत ज़्यादा जोर दिया जा रहा था, जोर नहीं, ज़बरदस्ती किया जा रहा था। किसके द्वारा? ब्रिटिशर्स के द्वारा ज़बरदस्ती किया जा रहा था। तो इसी को ध्यान में रखते हुए वहाँ के जो एक बहुत ही अच्छे पढ़े लिखे तो नहीं कह सकते आप, लेकिन बहुत ही वेल अवेयर जो किसान थे, that is Rajkumar Shukla. Rajkumar Shukla वो कंट्री के सिचुएशन से काफ़ी मतलब मच अवेयर थे। तो वो कहाँ पे जाके, वो, वो किन से जाके मिले? वो गांधी जी से जाके मिले। उनको किसी ने एडवाइस किया कि अगर आपको इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन चाहते हो तो आपको गांधी जी से जाके मिलना होगा। तो गांधी जी से जाके मिले दोस्तों। गांधी जी से कई सारे सेशन में गांधी जी को उन्होंने मिलने की कोशिश की, नहीं मिल पाए। लास्टली कानपुर के सेशन में गांधी जी ने उनको देखा कि ये बंदा जो है वो बहुत टाइम से मेरे को फॉलो कर रहा है। तो गांधी जी उनसे मिले और गांधी जी को उन्होंने सारी की सारी बातें जो है चंपारण, सारी की सारी बातें जो है वो चंपारण के बारे में बताई। तो गांधी जी को प्रपोजल अच्छा लगा और गांधी जी ने, गांधी जी मान गए कि चलो उनकी हेल्प करेंगे। तो गांधी जी चंपारण गए। चंपारण जाने के बाद वो उनसे उनकी वहाँ पे उनकी मुलाकात किससे हुई दोस्तों? वहाँ पे उनकी मुलाकात हुई डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, जो कि बिहार के बहुत ही बड़े, बिहार के क्या कंट्री के बहुत ही प्रोमिनेंट एक तरीके के एडवोकेट थे और वहाँ पे काउंसिल ऑफ एडवोकेट से भी उनकी मुलाकात हुई थी, ठीक है। और ये मूवमेंट काफ़ी सक्सेसफुल रहा था दोस्तों। तो लास्टली आपको पता चलेगा चंपारण मूवमेंट उन्नीस उन्नीस सौ सत्रह में हुआ था। देखिए दोस्तों, दोस्तों डेट आएगा, मैं मानता हूँ डेट आएगा, लेकिन अगर डेट आएगा तो बिल्कुल ऐसा नहीं होगा कि 8 जनवरी उन्नीस सौ सत्रह दे देगा, 9 जनवरी, इतना क्लोजली नहीं देगा, एक दो साल का अंतर देगा ही देगा। तो जहाँ पे भी आपको उन्नीस सौ सत्रह दिखे डायरेक्टली आपको टिक करना है, ठीक है। फर्स्ट मूवमेंट था ये, ठीक है, बिहार में चंपारण में हुआ था। चलिए आगे बढ़ते। सेकेंड वन इज दोस्तों Ahmedabad mill strike. Ahmedabad mill strike ये इंडिपेंडेंस ऑफ इंडिया का सेकेंड मूवमेंट था जो कि 1978 में, 1918 में ये हुआ था। ये हुआ क्यों था दोस्तों कि इंडिया में ना उस समय काफ़ी एक बहुत ही खतरनाक बीमारी फैली हुई थी, दैट इज़ प्लेग. प्लेग क्या होता है दोस्तों? प्लेग एक बीमारी होती है जो कि महामारी के समय, महामारी के टाइम, महामारी के तरह ही उस समय फैली हुई थी इंडिया में। और हुआ यूं कि जब महामारी फैली थी तो शहरों में काम करने वाले जितने भी मजदूर थे, प्रवासी मजदूर थे या मजदूर कह लीजिए, ठीक है, वो अपने गांवों को पलायन कर रहे थे। वो अपने गांवों को क्या कर रहे थे? पलायन कर रहे थे। अब मालिकों, मिल मालिकों के सामने, टेक्सटाइल इंडस्ट्री के सामने एक प्रॉब्लम ये क्रिएट हो गई कि यार जब सारे मजदूर जब चले जाएंगे, सारे मजदूर चले जाएंगे तो काम कौन करेगा? तो उनको रोकने के लिए वहाँ के जो ऑनर थे उन्होंने क्या करना चालू कर दिया दोस्तों? बोनस देना चालू कर दिया। क्या करना चालू कर दिया? बोनस देना चालू कर दिया, ताकि इस प्रलोभन देंगे तो वो रुक जाएंगे। तो बहुत अच्छा हुआ, यहाँ तक तो बिल्कुल ठीक था। लेकिन जैसे ही ये प्लेग बीमारी खत्म हुई उसी तरीके से इस बोनस को खत्म कर दिया गया और मालिकों ने बोला कि भैया अब जो है वो हम बोनस सैलरी के साथ ही देंगे, बोनस नाम का कुछ नहीं होगा, सैलरी के साथ सिर्फ सैलरी ही देंगे। वहाँ के मजदूर मजदूर जो है भड़क गए, अच्छा बिल्कुल भी नहीं लगा उन लोगों को। वो लोग जाके किससे मिले? गांधी जी से मिले। गांधी जी पॉपुलर थे ही, गांधी जी से मिले। गांधी जी को उनका प्रपोजल जो है वो बिल्कुल पसंद आया, ठीक है दोस्तों। अब गांधी जी ने वहाँ पे उनसे मिलने की प्रपोजल सुना और प्रपोजल सुनते ही वो गांधी जी गांधी जी तैयार हो गए और उन्होंने मांग कर डाली किसके? बोनस के साथ, सैलरी के साथ साथ पैंतीस परसेंट डिमांड की, पैंतीस परसेंट बोनस की डिमांड की मांग कर दी, ठीक है, कि बोनस को फिर से क्या किया जाए दोस्तों, रिज्यूम किया जाए। तो आशा करता हूं आपको समझ में आ रहा होगा दोस्तों। चलिए दोस्तों, third one is Kheda movement. क्या था? खेड़ा मूवमेंट। दोस्तों खेड़ा कहाँ पड़ता है? गुजरात के अहमदाबाद में पड़ता है। खेड़ा जो है गुजरात के अहमदाबाद में पड़ता है। अब ये हुआ क्यों था दोस्तों? देखो हुआ ये था कि जब महामारी फैली थी और इस जब काफ़ी ज़्यादा हुआ था तो क्रॉप फेलियर यानी कि फसल उगे ही नहीं थे गांवों में या कहीं भी, किसानों ने फसल उगा उगा ही नहीं पाए थे। नेचर भी ऐसा हो गया था कि फसल उगा ही नहीं पाए थे। और फसल जब उगेगा नहीं तो खाने के लिए जब पैसा नहीं है तो आप सरकार को या अथॉरिटी को आप पैसा कहाँ से दोगे, यानी कि टैक्स कहाँ से दोगे? खाने का ही पैसा नहीं है तो आप टैक्स दे पाओगे क्या? नहीं दे पाओगे।
तो इसी को ध्यान तो और लेकिन क्रॉप फेलियर के बावजूद भी जो ब्रिटिशर्स थे उन्होंने ह्यूज टैक्स लगा दिया, बहुत ही बड़ी मात्रा में टैक्स लगा दिया। और टैक्स लगाने के बाद जो वहाँ के मजदूर थे वो भड़क गए, बोले कि ऐसा तो नहीं होना चाहिए बिल्कुल भी, हमारे पास खाने को पैसे नहीं है। तो गांधी जी ने ये मुद्दा देखा और गांधी जी ने इस पे आंदोलन करने का निर्णय लिया और ये निर्णय भी और ये आंदोलन भी जो है काफ़ी सक्सेसफुल रहा दोस्तों। ठीक है दोस्तों, चलिए 1919 बहुत ही इंपॉर्टेंट, आप मतलब ये मान लीजिए इससे भी काफ़ी सारे क्वेश्चन पूछे गए थे। ठीक है, अली ब्रदर्स ये भी एक इंपॉर्टेंट सेक्शन है। ठीक है, अली ब्रदर्स जो है किससे ज्वाइन है? खिलाफत मूवमेंट से ही ज्वाइन है। ठीक है दोस्तों, नाइनटीन नाइनटीन, नाइनटीन नाइनटीन में खिलाफत मूवमेंट हुआ था दोस्तों। ठीक है, खिलाफत मूवमेंट, खिलाफत मूवमेंट हुआ क्यों था दोस्तों? रीज़न ये है कि जब ये ऑल इंडिया लेवल पे हुआ था दोस्तों, ये ऑल इंडिया लेवल पे हुआ था और इसमें हुआ ये था कि तुर्की में ऑटोमन एम्पायर था। ऑटोमन एम्पायर तुर्की में, तुर्की को हथियाने के चक्कर में जैसे इंडिया को अपनी कॉलोनी बनाई थी वैसे ही तुर्की को भी अपनी कॉलोनी बना रखी थी ब्रिटिशर्स ने। तो वहाँ के ऑटोमन एम्पायर को कोलैप्स कर दिया ब्रिटिशर्स ने। और ये मान लीजिए कि ऑटोमन एम्पायर अपने आप में ही, जिसको हम खलीफा बोलते हैं, इसका हेड जो होता है खलीफा होता है, ऑटोमन एम्पायर अपने आप में ही बहुत बड़ी पोस्ट थी एक। मतलब आज के ज़माने में जैसे क्रिश्चियंस की पॉप का पोस्ट कह सकते हैं ना, जो कि वेटिकन में बैठती है, उसी तरीके से उस समय मैंने ऑटोमन एम्पायर हुआ करता जैसे खलीफा जो तुर्की में बैठा करता था। ठीक है, तो इतने कुछ होने के बावजूद अब मुस्लिमों को सेंटिमेंट बिगड़ गई कि भैया हमारे तो सबसे प्राइम लीडर की, हमारे लीडर की बिल्कुल अवहेलना हुई है, है ना। तो दुनिया में जितने भी आप वो थे मुस्लिम्स पीपल थे, वो काफ़ी ज़्यादा भड़क गए कि अब तो मतलब बिल्कुल अंग्रेजों का अंत होना चाहिए, है ना। तो इसी तरीके से इंडिया में भी काफ़ी सारे मुसलमान थे और इसी फ़ायदे इसी मूवमेंट का फ़ायदा उठाते हुए गांधी जी ने सोचा कि ये एक बहुत अच्छा मौका है कि मुस्लिम्स को भी इंडिपेंडेंस ऑफ इंडिया में हम लोग शामिल कर लें। बिल्कुल हेड टू हेड मिला के उन लोगों ने, गांधी जी ने उनको शामिल किया। ठीक है, और मुसलमानों से, मुस्लिम से ये आग्रह किया कि एक तरह से पॉलिटिसाइज कर दिया कि अब देखो आपके ऑटोमन एम्पायर खत्म हो चुका है, तो ये बिल्कुल हम आपके धर्म को ही खत्म करना चाहते हैं ये, है ना। तो इस गांधी जी ने माइंड चला और इसके साथ में गांधी जी ने इसको ऑल इंडिया लेवल पे किया और अली ब्रदर के साथ में मिलकर किया। कि, कि, किसके साथ में दोस्तों? अली ब्रदर्स के साथ में उन्होंने मिलकर किया। ठीक है, तो आशा करता हूँ जो पढ़ा रहा हूँ वो आपको समझ में आ रहा होगा दोस्तों। 1930 बहुत ही इंपॉर्टेंट ईयर है। 1930 जो है साल्ट सत्याग्रह हुआ था, यानी कि जिसको हम हिंदी में दांडी मार्च के नाम से जानते हैं, दांडी मूवमेंट के नाम से जानते हैं। ये 1930 में हुआ था। ठीक है, दांडी एक जगह थी जिसको अब किसके नाम से जानते हैं? नवसारी के नाम से जानते हैं। किसके नाम से जानते हैं? नवसारी के नाम से जानते हैं। गांधी जी ने हुआ यूँ था कि नमक पे टैक्स लगा दिया था बहुत ज़्यादा। और आपको पता है नमक एक ऐसी चीज़ है, बहुत ही इसेंशियल चीज़ है कि हम एक तरीके से आप ये मान लीजिए कि दुनिया अगर आप खाना बनाओगे तो नमक तो बहुत ज़रूरी चीज़ है, है ना, हेल्थ के लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो जब उस पर ही अगर आप टैक्स लगा दोगे, और एक तो एक तो भारत की इकोनॉमी वैसे ही उतनी अच्छी नहीं है, ऊपर से नमक पे भी जो कि हर इंसान खाता है, चाहे वो गरीब हो चाहे अमीर हो चाहे पतला हो दुबला हो, हर कोई खाता है, उस पर टैक्स लगा दोगे तो जनता के सेंटिमेंट तो बिगड़ेगी नहीं बिगड़ेगी ना। तो गांधी जी ने इस मूवमेंट का फ़ायदा, इस पल का फ़ायदा उठाते हुए उन्होंने लॉन्च कर दिया दांडी मार्च, लॉन्च कर दिया लॉन्च कर दिया। इसमें हुआ ये कि गांधी जी ने अपने 80 ट्रस्टेड वॉलंटियर्स के साथ मिलके दिन दिन भर वो मतलब पूरे दिन भर वो अपने गांवों में जाते, वो मतलब द, द, दस माइल जो है वो चलते, दस माइल मतलब चौबीस, दस माइल जो है वो चलते, इसी तरीके से चौबीस दिन तक वो चले थे। चौबीस दिन मतलब दो सौ चालीस माइल्स हो गया, दो सौ चालीस माइल्स का मतलब तीन सौ अड़तीस, तीन सौ चौरासी किलोमीटर चले, चल, चले वो। और जितने भी गांव गए वहाँ के लोगों को उन्होंने बताया कि ऐसी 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 जो चीज़ें हैं वो अवेयर किया उनके बारे में और लोगों को उन्होंने जोड़ा। ठीक है, ये एक नॉन कोऑपरेटिव मूवमेंट था। ठीक है दोस्तों, चलिए 1942 बहुत ही इंपॉर्टेंट, इसको 1942 क्विट इंडिया का मूवमेंट तो के नाम से तो जानते ही जानते हैं, साथ में इसको अगस्त मूवमेंट के नाम से भी जानते हैं। क्वेश्चन में अगर आया कि अगस्त मूवमेंट कब हुआ था दोस्तों, तो 1914 में हुआ था। ठीक है, 1942 में द अगस्त मूवमेंट हुआ था। ठीक है दोस्तों, ये लॉन्च कहाँ हुआ था, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये ये थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। लॉन्च कब हुआ था, ये लॉन्च हुआ था कांग्रेस के एट्थ अधिवेशन में, यानी कि आठवें सेशन में ये लॉन्च हुआ था। एट्थ बॉम्बे जो क्या कहते हैं, जो कांग्रेस का जो बॉम्बे वाला सेशन था ना दोस्तों, आठ अगस्त को जो कि हेल्ड हुआ था, ठीक है, बॉम्बे में हेल्ड हुआ था, तो वहाँ पे उन्होंने इसको शुरुआत करने की मूवमेंट की थी, जहाँ पे बोला था कि अंग्रेजों भारत छोड़ो। ठीक है, और यहाँ पे गांधी जी ने एक स्लोगन भी दिया था, डू और डाई, करो या मरो। ठीक है दोस्तों, तो आशा करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा। चलिए अब क्वेश्चन ये है कि 9 जनवरी 1915, 9 जनवरी 1915 जब गांधी जी साउथ अफ्रीका से सक्सेसफुली वापस आए थे, तो उनके याद में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने 2003 में 2003 में एक डे स्टार्टेड करा, दैट is प्रवासी भारतीय दिवस। प्रवासी भारतीय दिवस 2019 में ये वाराणसी में मनाया गया था, 2020 में ये न्यू दिल्ली में मनाया गया था। ठीक है, चलिए थोड़ा सा थीम भी याद कर लीजिएगा। 2003 में मनाया गया था और ये किसके उपलक्ष्य में मनाया गया था, गांधी जी साउथ अफ्रीका से वापस लौटे थे ना, उसके उपलक्ष्य में मनाया गया था। ठीक है दोस्तों, तो आशा करता हूँ आपको बिल्कुल समझ में आया होगा और आपने नोट किया होगा, अप, अपनी कॉपी में इसको नोट किया होगा और आप डेली वाइज पे रिवाइज कीजिए, रिवाइज कीजिए। और मतलब बहुत इंपॉर्टेंट सेशन है दोस्तों ये, तो इसको थोड़ा सा ध्यान में रख के चलिएगा। ठीक है, तो बहुत बहुत धन्यवाद, आपने पूरा सेशन अटेंड किया और इसी तरीके का अट्रैक्टिव सेशन जो है मैं लाता रहता हूँ। तो चैनल को बिल्कुल सब्सक्राइब कीजिए, अगर पसंद आया तो लाइक कीजिए, अगर आपको पसंद नहीं आया तो आप अनलाइक भी कर सकते हैं। कोई सजेशन है तो आप कमेंट में कमेंट करके बताइए और शेयर तो ज़रूर कीजिए, यानी कि जितने भी अगर आपके दोस्त हैं जो कि SSC एस्पिरेंट या बाकी और भी कोई गवर्नमेंट के एग्ज़ाम के प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप उनके साथ शेयर कीजिए ताकि उनको भी नॉलेज मिल सके। शिक्षा बांटने से और भी ज़्यादा बढ़ती है, ठीक है। तो चलिए आज के लिए मैं uttam mishra आपका तहे दिल से धन्यवाद करता हूँ और यहाँ पे आपके सेशन को ख़त्म किया जाता है, ठीक है। धन्यवाद, नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे।